Hello friends, welcome back to my YouTube channel. तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप सभी को पता ही है कि आज JOA IT 817 और 556 का हाई कोर्ट में जो केस लगा था, कोर्ट ऑफ कंटेम्प्ट का, उसकी आज हियरिंग थी। तो क्या हियरिंग के दौरान क्या हुआ है और अब उसमें जो है लेटेस्ट ऑफिस ऑर्डर भी आ गए हैं, तो मैं आपको डिटेल में बताऊंगा कि ऑफिस ऑर्डर्स में क्या लिखा हुआ है। हमारे चैनल पे आपको हमेशा ऑथेंटिकेटेड न्यूज़ ही मिलती है, तो विद ऑफिस ऑर्डर ही मैं आपको बताऊँगा कि क्या लेटेस्ट अपडेट्स हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि जो चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं वो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, आपके सपोर्ट की हमें बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो आज इस केस में सुनवाई हुई और अब इसमें जो है लेटेस्ट ऑफिस ऑर्डर भी आ गए हैं और इसमें नेक्स्ट डेट भी मिल गई है। तो चलिए डिटेल से इस वीडियो में देखते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि जो चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं वो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, आपके सपोर्ट की हमें बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। तो जैसे कि आप सभी को पता है कि आज ये कोर्ट में केस लगा था और आप ये देख सकते हो, ये आज तीन नंबर कोर्ट में लगा था, ऑनरेबल जस्टिस विवेक सिंह ठाकुर के कोर्ट में लगा था, तीन नंबर एस एस थ्री नंबर से। तो आज इसमें सुनवाई हुई और अब जो है ये जो केस जो है ट्रांसफ़र हो गया है ऑनरेबल जस्टिस सत्यन वैद्या। तो सत्यन वैद्या के कोर्ट में अब ये ट्रांसफ़र हो गया है, यानी कि अब इस कोर्ट में इसकी कल सुनवाई होगी। अब डेट भी इसका मिल चुकी है एक अप्रैल, यानी कि कल की डेट में इसमें सुनवाई होगी ऑनरेबल जस्टिस सत्यन वैद्या के कोर्ट में। बाकी अगर केस का स्टेटस देखोगे तो अभी भी पेंडिंग है। बाकी आप डिटेल आपको सारी बताई होगी, आप ऑनलाइन चेक कर सकते हो। सी एम पी नंबर डाल के आपने केस नंबर डालना है और जाके आप ये सर्च कर सकते हो। अगर लेटेस्ट ऑर्डर की बात करें तो लेटेस्ट ऑर्डर भी आए हैं, आपको यहाँ पे देखने को नहीं मिलेंगे, लेकिन आपने इस वाले पे जो केस रिलेटेड है इस पे सी ओ पी सी नंबर अट्ठाईस पैंतालीस यहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ पे जब आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको जो है ऑर्डर्स मिल जाएंगे। आपने लेटेस्ट ऑर्डर उसमें जाना है तो ये इकतीस, ये आप देख सकते हो कि इकतीस मार्च की डेट में, आज की डेट में ऑर्डर ये जारी हुए हैं। तो क्या ऑर्डर है, चलिए ऑर्डर पढ़ते हैं। तो ये आप देख सकते हो order Amit versus Ram Subhag Singh and others, C O P C number सत्ताईस दो हज़ार बाईस। तो क्या ऑर्डर लिखवाए हैं ये आप देख सकते हो इकतीस मार्च की डेट में है। देखिए, this application has been filed on behalf of respondent number तीन for revival of main petition C O P C number सत्ताईस दो हज़ार बाईस for modifying the order dated छब्बीस दो हज़ार बाईस pass by this court. तो बोलता है कि ये जो एप्लीकेशन लगाई गई है ये respondent number on behalf of respondent number तीन की तरफ से लगाई गई है फॉर मेन पिटिशन, जो कि मेन पिटिशन दायर की गई थी सी ओ पी सी नंबर सत्ताईस दो हज़ार बाईस for modifying the order dated छब्बीस फरवरी दो हज़ार बाईस पास बाय दिस कोर्ट. ठीक है, तो छब्बीस फरवरी को इस कोर्ट ने जो ऑर्डर पास किया था तो उसको जो है मॉडिफाई करने के लिए जो है रिस्पोंडेंट नंबर तीन, तो रिस्पोंडेंट नंबर तो तीन कौन है इसमें एच पी एस एस सी है, हिमाचल प्रदेश स्टाफ सिलेक्शन कमीशन है, उनकी तरफ से ये एप्लीकेशन लगाई गई थी। तो क्या इसमें कहा गया था, आप देखते हैं सी डब्ल्यू पी नंबर अठतीस दो हज़ार बाईस was decided by by the division bench of this court by dated इकतीस बारह दो हज़ार बाईस। ठीक है, In para तैंतीस एंड चौंतीस इस said order certain direction were issued to HP Staff Selection Commission with respect to recruitment process initiate uh, to fill up the post regarding post code पाँच सौ छप्पन एंड आठ सौ सत्रह। तो इसमें मोटा मोटा ये कहा गया कि जो सी डब्ल्यू पी नंबर अठतीस चौरानवे था, उसमें जो है इकतीस दिसंबर को जो कोर्ट ने जजमेंट दी थी, उसमें जो है कुछ डायरेक्शन दी थी कोर्ट ने आठ सौ सत्रह पाँच सौ छप्पन के regarding. The said order has been, जो ये जो said order has been assailed by the candidate in the Supreme Court by the S L P number ग्यारह सौ ऑफ दो हज़ार बाईस title as Ankita Thakur versus H P Staff Selection Commission and other where wherein vide order dated बारह एक दो हज़ार बाईस। Notice has been issued by the Supreme Court with direction that in the meanwhile direction contained para तैंतीस of impugned order are stayed. तो इसमें ये कहा गया है कि जो है इस इस ऑर्डर के रिगार्डिंग कुछ कैंडिडेट्स ने जो हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट में अपील कर दी, उसके बाद जो सुप्रीम कोर्ट ने केस को इंटाइटल किया और 12 जनवरी को इसमें ऑर्डर इशू कर दिए और जो पैरा नंबर तैंतीस है उसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट ने स्टे लगा दी। अब आगे चलते हैं। मतलब main contempt petition was preferred by the petition on the ground of the Supreme Court has stayed implementation of the implementation on only para तैंतीस। तो ये कोर्ट ऑफ कंटेम्प्ट इस केस में जो डाली हुई है, तो ये किस लिए डाली थी? उन्होंने कहा था कि जो जो कोर्ट ने, जो सुप्रीम कोर्ट ने स्टे दी है वो सिर्फ पैरा तैंतीस पर दी है, but not thirty four and not compiling the direction contain in para चौंतीस। कि जो पैरा चौंतीस में जो डायरेक्शन दी है तो उसमें उसमें नहीं थी, तैंतीस में ही थी, रिस्पोंडेंट वर इन कंटेम्प्ट, ठीक है। तो उसमें कोर्ट ऑफ कंटेम्प्ट की फाइल करी थी। मतलब on the first date of hearing, ये ये पुराने केस की डेट की इसमें बता रहे हैं जो छब्बीस फरवरी को हुआ था वही इसमें लिखवाया है। उसके बाद आगे भी है, on the first date of hearing petition was disposed of on the basis of the statement made by the learned counsel respondent number तीन that no further action with respect to recruitment process shall be taken till further order pass by the Supreme Court and result of typing test was not be declared and commission shall comply the order judgment pass by the court for attaining finality. ठीक है, तो इसमें जो है रिस्पोंडेंट नंबर तीन यानी कि एच पी एस सी के वकील ने कहा था कि हम जो है टाइपिंग का रिजल्ट नहीं निकालेंगे और जो है हम हम जो है सुप्रीम कोर्ट का फाइनल रिजल्ट आने के बाद ही जो हम आगे का प्रोसेस कंटिन्यू करेंगे। तो पर अब क्या बोलता है, now the application has been filed, पर अब जो एप्लीकेशन लगाई गई है filed stating therein that respondent number तीन want to complete the recruitment process for the post code आठ सौ सत्रह that in this regard clarification has been sought by the commission from the government vide communicated dated तेईस फरवरी दो हज़ार बाईस placed on record of annexure two. तो अब ये कहना चाहते हैं कि तेईस फरवरी को जो है सरकार ने कम्युनिकेट कर दिया है इनको और रिस्पोंडेंट नंबर तीन ये चाहते हैं कि वो अपनी जो है जो उन्होंने स्टेटमेंट दी थी जो है अब जो है ये आठ सौ सत्रह के प्रोसेस को आगे कंटिन्यू करना चाहते हैं, यानी कि प्रोसेस को आगे कंटिन्यू करना चाहते हैं। इसके लिए जो है ना, जो है जो गवर्नमेंट ने जो उनको कम्युनिकेट किया था उन्होंने साथ में अटैच किया फाइल में। तो मोटा मोटा ये है कि जो एच पी एस सी के वकील ये कहना चाहते हैं, उन्होंने ये फाइल रीओपन करवाया था केस, उस, उसमें कहा है कि हम जो है प्रोसेस को कंटिन्यू करवाना चाहते हैं। इन कम्युनिकेशन डेटेड तेईस फरवरी 2022 रिस्पोंडेंट नंबर तीन is concluding para of this communication has himself opined that para तैंतीस and चौंतीस of judgment dated इकतीस दो हज़ार बारह are interlinked to the each other and then has sought clarification by stating that to avoid controversy. तो उसमें जो कम्युनिकेशन जो किया गया था सरकार के द्वारा, तो उसमें जो है जो है रिस्पोंडेंट नंबर तीन के जो है जो है एडवोकेट रिस्पोंडेंट तीन नंबर तीन ने कहा था कि जो पैरा तैंतीस और चौंतीस जो है जजमेंट का वो आपस में इंटरलिंक है, इसलिए कंट्रोवर्सी को सॉर्ट आउट करने के लिए उन्होंने अपनी तरफ से ये जो है ओपिनियन दिया था। Clarification regarding inclusion and exclusion of post in the post code आठ सौ सत्रह एज पर जजमेंट इकतीस बारह दो हज़ार इक्कीस be communicated to his office so that the further selection process may be concluded accordingly. और अब ये कहना चाहते हैं कि उनको जो है इसके रिगार्डिंग क्लैरिफिकेशन मिल चुकी है सरकार की तरफ से और अब जो है इस प्रोसेस को वो कंटिन्यू करना। तो इस पैराग्राफ में मोटा मोटा ये यही कहना चाहते हैं कि इनको क्लैरिफिकेशन मिल चुकी है। क्लैरिफिकेशन अभी पब्लिक नहीं हुई है, वो आगे देखने वाली बात होगी गवर्नमेंट इसको कब पब्लिक करती है। आगे लिखा है नेक्स्ट पैराग्राफ में the Supreme Court has stayed the implementation of para तैंतीस in para चौंतीस it has been unambiguously directed by the division bench that selection process shall not be include the selection for the post which were left from the advertised post of JOIT 556 as said post have already been directed to be filled through selection process of JO 556। और इसमें इस पैराग्राफ में ये कोर्ट ये कहना चाहता है कि सुप्रीम कोर्ट ने बड़े स्पष्ट तरीके से कहा था कि जो पैरा नंबर चौंतीस चार सौ पैरा नंबर चौंतीस में कि पाँच सौ छप्पन की जो वेकेंट पोस्टें हैं उन पे जो है आठ सौ सत्रह के आर एन पी रूल या आठ सौ सत्रह के अकॉर्डिंग जो है उनके ऊपर भर्ती नहीं होगी। जो पाँच सौ छप्पन की वेकेंट पोस्टें हैं उसके ऊपर जो है पाँच सौ छप्पन का के जो है डायरेक्टर जो है उसके थ्रू ही सिलेक्शन प्रोसेस होगा। तो ये इसमें पैरा नंबर चौंतीस में ये कहा गया था कि इस किस अकॉर्डिंग जो है भर्ती होनी चाहिए पाँच सौ छप्पन की वेकेंट पोस्टें हैं। In view of next paragraph में ये कहते हैं in view of clear cut direction by the court which has not been stayed, respondent number तीन has no business to raise any question about inclusion and exclusion of post. ठीक है कि रिस्पोंडेंट नंबर तीन को जो है कोई भी हक नहीं है कि जो है इस पे ऊपर क्वेश्चन करे कि पोस्टें बढ़ाई गई हैं कम करी गई हैं। आगे बोलता है कि आगे कोर्ट बोलता है कि रिस्पोंडेंट नंबर तीन is taking contrary stand as on one side मतलब जो है स्टैंड ले रहा है कि, कि एक तरफ ये कह रहा है कि intending to implement the judgment and for the purpose purpose modified of order has been sought, कि यानी कि एक तरफ ये जो है रिस्पोंडेंट नंबर तीन ये कह रहा है कि हम जो है जजमेंट को इम्प्लीमेंट करेंगे, और ऑन अदर हैंड दूसरी तरफ कहता है और दूसरी तरफ he is raising question which has been already been concluded by the division bench, और दूसरी तरफ यह जो है जो डिवीजन बेंच ने जो फैसला उठाया है, फैसला किया है, उसके ऊपर ये क्वेश्चन भी कर रहा है। आगे कंक्लूजन में पैराग्राफ में कहते हैं be that as it may be aforesaid circumstances it would be appropriate to recall the order dated छब्बीस दो हज़ार बाईस by permitting learned counsel for respondent number तीन to withdraw her statement. तो अब जो है कोर्ट ने कहा है कि हम अलाउ करते हैं कि जो छब्बीस फरवरी को जो कोर्ट ने ऑर्डर दिए थे, जो ऑर्डर दिए थे उसको जो है ये रिकॉल करेंगे। परमिट इन्होंने रिस्पोंडेंट नंबर तीन के ये जो है एच पी एस सी के वकील को ये अलाउ किया है कि जो है जो छब्बीस फरवरी को जो ऑर्डर दिए थे तो उसको जो है जो है मतलब रिकॉल करेंगे to withdraw her statement made on that day, कि जिस उस दिन पे जो उन्होंने स्टेटमेंट दी थी उसको ये अपनी स्टेटमेंट को ये वापस ले। To adjudicate the petition on its own merit and thus order dated छब्बीस दो बारह is recalled. और उन्होंने कहा कि वो उसको स्टेटस स्टेटमेंट को वापस ले कि उन्होंने अपने बेस पे ये कहा है, और अब जो है इस, इस जो है जो पिटीशन डाली थी इसको रिकॉल किया जाएगा। And contempt petition is order to be restored, और जो कंटेम्प्ट पिटीशन डाली है उसको फिर से उसको रिस्टोर्ड किया जाएगा ऑन इट्स ओरिजिनल पोजीशन, यानी कि जो इन्होंने कोर्ट ऑफ कंटेम्प्ट की जो जो पिटीशन डाली थी उसको जो है फिर से और रीओपन किया गया है। Application stand dispose of, application अभी के लिए बंद है। आगे मेंशन किया जाता है नेक्स्ट पैराग्राफ में C O P C number, it has been inform that author of the judgment honourable justice mister Satyen Vaidya ji is available tomorrow in a single bench, कि जस्टिस सत्यन वैद्य जो है कल अवेलेबल होंगे during post lunch session, post lunch session यानी कि लंच के बाद। Therefore it would be appropriate to list the petition before the said bench और एक अप्रैल दो हज़ार बाईस, यानी कि जो है अब कल के कल जो है कोर्ट जो है सिंगल बेंच में लगेगा तो जस्टिस सत्यन वैद्य जी अवेलेबल हैं तो उनके कोर्ट में केस लगेगा। Application stand dispose of, application जो बंद कर दी गई डिस्पोज ऑफ है अभी तक स्टैंड डिस्पोज ऑफ, बाकी आप जस्टिस के सिग्नेचर हैं। तो आप ये देख सकते हैं कि मोटा मोटा इससे ये निकल कर आता है कि ये जो रिस्पोंडेंट नंबर तीन ने ही एप्लीकेशन फाइल की थी, यानी कि एच पी एस सी ने, कि जो है हम जो अपनी स्टेटमेंट वापस लेना चाहते हैं जो उन्होंने दी थी, यानी कि अपनी सॉरी छब्बीस फरवरी को दी थी कि हम जो है टाइपिंग का रिजल्ट नहीं निकालेंगे। अब देखने वाली बात होती है कल कोर्ट इसमें क्या हेयरिंग लेते हैं और क्या इसमें फैसला देते हैं, और इससे तो एच पी एस सी की मंशा साफ दिखती है कि वो रिजल्ट निकालना चाहते हैं, इसलिए उन्होंने उन्होंने जो स्टेटमेंट दी थी कि हम रिजल्ट नहीं निकालेंगे इसको ये वापस ले लेंगे। और हो सकता है कि ये जो है क्लैरिफिकेशन साथ में ये कह रहे हैं कि उन्होंने जो है जो उनको कम्युनिकेट किया गया था कि जो है पोस्ट को जो है इंक्लूड और एक्सक्लूड किया गया था उसके रिगार्डिंग है गवर्नमेंट ने इनको जो है जो है कम्युनिकेट कर दिया था, तो उसका कम्युनिकेशन उन्होंने एप्लीकेशन के साथ अनेक्शर पैरा में ये इसमें कहा है इन्होंने कि जो है रिकॉर्ड जो है उन्होंने अनेक्शर ए टू पैरा में इन्होंने साथ में एप्लीकेशन के साथ लगाया है। अब देखते हैं, देखने वाली बात होगी कि इसमें इनको गवर्नमेंट ने क्या कम्युनिकेट किया था पोस्टों के रिगार्डिंग, एडवोकेट को। तो उसके बाद ही पता लगेगा कि कितनी पोस्टें, अगर पोस्टें मर्ज करी हैं या कम करी हैं, ज़्यादा कि कितना भी जो कुछ भी है, इस पर अभी मैं कमेंट नहीं करूँगा। तो ये अभी कल देखने वाली बात होगी, कल कोर्ट इसमें क्या ऑर्डर देते हैं ऑनरेबल जस्टिस सत्येन वैद्य जी। हम आशा करते हैं कि कोई अच्छी खबर निकल कर आए और प्रोसेस जो है आठ सौ सत्रह का प्रोसेस जो है कंटिन्यू हो जाए और आठ सौ सत्रह कल जो है पूरी तरह से इससे जो है मतलब आठ सौ सत्रह जो पाँच सौ छप्पन के केस से पूरी तरह से अलग हो जाए। तो वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। हमारे चैनल पे आपको हमेशा ऑथेंटिकेटेड न्यूज़ ही मिलती है, कोई फालतू की झूठी न्यूज़ नहीं देते। मैंने आपको ऑफिस ऑर्डर के साथ सब कुछ समझा दिया। अब कल देखते हैं कि कल इसमें और क्या ऑर्डर जजमेंट आती है या ऑर्डर्स आते हैं, क्या कोर्ट डायरेक्शन देता है, देखने वाली बात होगी। अब मोस्ट प्रोबेबली अगर हम आशा यही करते हैं कि जो है आठ सौ सत्रह की वैकेंसी को पूरी तरह से पाँच सौ छप्पन से बाहर कर दी जाए और आठ सौ सत्रह के प्रोसेस को कंटिन्यू कर दिया जाए ताकि आठ सौ सत्रह का रिजल्ट आ सके और इनकी जो है आचार संहिता लगने से पहले यानी कि इलेक्शन से पहले ये इनकी ज्वाइनिंग हो जाए। क्योंकि अगर एक बार आचार संहिता लगी तो छः महीने और डिले हो जाएगा, पाँच छः महीने, तो मतलब वैसे बच्चे बेरोज़गार बैठे हुए हैं, चार पाँच महीने और डिले हो जाएंगे। जितनी जल्दी जो है सेलेक्ट होते हैं कैंडिडेट जितने भी, चाहे अठारह सौ सतासठ होते हैं या तेरह सौ होते हैं, जितने भी पोस्टें बचती हैं या जो भी है, जितने भी सेलेक्ट होते हैं वो जल्दी से जल्दी उनको ज्वाइनिंग मिले, जल्दी से जल्दी वो जॉब करें। एक परिवार के लिए एक जॉब बहुत ही इंपॉर्टेंट होती है किसी भी फैमिली के लिए। अगर कोई जॉब लगता है तो उस परिवार को बहुत ही सहारा होता है। हम आशा करते हैं कि कल जो है इस पर कोई पॉजिटिव न्यूज़ निकल कर आए और आठ सौ सत्रह जो है प्रोसेस पूरी तरह से अलग हो जाए पाँच सौ छप्पन से। सो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thanks for watching. जय हिंद, जय हिमाचल।